नमस्कारम सद्गुरू, मैं देख रही हूँ कि मुकाबले का विचार हमारे मन में इतना रचा बसा है कि ये गयर जरूरी तनाव पैदा करता है। सिर्फ स्कूल सर पर ही नहीं, बलकि पोस्ट ग्राजुएट सर पर ये हमारे जीवन के किसी भी पहलू में। तो वाकई इस बारे में क्या कर सकते हैं। मुकाबला एक अच्छी चीज है। अगर आप काबिल नहीं हैं और मुकाबले में हैं, तो आप तनाव महसूस करेंगे। तो अगर आप मुकाबलों में रहना चाहते हैं, तो आपको अपनी काबिलियत पर काम करना होगा। अभी समस्य ये है, कि आप अपनी इच्छा बढ़ा रहे हैं, नकि अपनी काबिलियत। यही होना जरूरी है, हमें बच्चों को, उनकी क्षमता को बढ़ाना सिखाना होगा, नकि इच्छा को। हम इसे महत्वाकांशा और लक्ष पर केंद्रित होना कहते हैं। महत्वाकांशा मतलब क्या? आपने इच्छाएं बढ़ा ली, आप जरूर परिशान होंगे। अगर आप अपनी क्षमता को बढ़ाते हैं, तो आप देखेंगे, आप जहां भी जाते हैं, आप उससे बहतर काम कर रहे हैं, जिसकी आप से उम्मीद है। तो स्वाभाविक है, चीजें आपके लिए अच्छी होंगी, मुकाबला बुरी चीज नहीं है, काबिलियत की कमी बुरी चीज है। हमें ये समझना चाहिए, इस देश में ये बहुत महतुपून है, क्योंकि हम अब भी सोचते हैं कि हमारी शिक्षा स्वर्ग में पकाई जाती है, क्योंकि मैं, लोग मुझे बताते हैं कि परीक्षा से ठीक पहले मंदिरों में भीड होती है, वो होने के लिए गलत जगा वो बस गलत जगा है, जब आपकी परीक्षा आ रही है, तब आप मंदिर में हैं, आप गलत जगा हैं, छुट्टी में आप मंदिर में बैटे हैं, अच्छा है। इसलिए काबिलियत के बजाए हमारी इच्छाएं बड़ी हैं, अगर आप अपनी क्षमता को बढ़ाने में ध्यान दें, तो आप देखेंगे कि हर दिन सीमाए तोड़ने और कुछ बहतर बनने में कितना आनंद है, आपको कोई चिंता नहीं कि कोई और कैसा कर रहा है। हाँ, अगर रोज आप सीमाए तोड़ रहे हैं, एक बार मैं बच्चों को शायद होम स्कूल में कह रहा था, एक कक्षा, बच्चों से भरी कक्षा ऐसी होनी चाहिए, जैसे अंडे से बच्चे निकल रहे हों। एक समय मैं रेशम की खेती करता था। और मैं हैरान होता था, इस हद तक कि उन्हें कभी-कभी बाजार नहीं ले जाता था। क्योंकि ये, अगर आप कोकून को काफी समय छोड़ देते हैं, इन्हें बाजार नहीं ले जाते, तो आपको इन्हें खुलते हुए देखना चाहिए। इस तरह शोर मचता है, धीरे-धीरे वो इसे खोलते हैं। जब लाखों कोकून खुलने की कोशिश कर रहे हों, आप इस कमरे के अंदर आईए। ऐसी आवाजें स्कूल से आनी चाहिए, कि हर पल वो अपनी सीमाएं तोड रहे हैं। अगर आप अपनी सीमाओं को तोड रहे हों, अगर आप लगातार अपनी क्षमता को बढ़ाने के लिए काम कर रहे हों, तो किसी और को देखने का समय नहीं होता कि वो कैसा कर रहे हैं। क्योंकि इतनी बड़ी चीज आपके भीतर हो रही हैं, तो क्रिपे आपनी क्षमता पर ध्यान दें, मुकाबला आप परिशान नहों, अगर आप अच्छे हैं, तो आप शिखर पर होंगे, वरना कहीं तो होंगे, ये ठीक है। झाल